बच्चों आप सबको पता है कि class 9th math exercise 13.6 चल रहा है question number 5 इसमें आप पढ़ेंगे इस्क्रिन पर ध्यान से देखिए हिंदी में लिखा है और मैं इसे इंग्लिस में पढ़के सुना देता हूँ इंग्लिस में question सुनिए क्या कहता है एक पॉस्ट रूपे 2200 टूपेंट दा इनर कब सर्फेस आफ़ा इसलिंड्रिकल विजल 10 मीटर दीप इप कॉस्ट आप पैंटिंग इज एट रेट आफ 20 रूपीज पर मीटर स्कॉयर फाइंड क्या क्या करना देखिए आपको इस्क्रिन पर हिंदी में तीन पार्ट दिख रहा है फर्स्ट में कह रहा है इनर कब सर्फेस एरिया आप विजल यानि वर्तन का आंत्रिक वक्र प अब क्या करना इसमें इसको हमें हल करना है जो कुछ हमें दिया है पहले उसको लिख लेंगे गिवन आपको पता है हिंदी इंग्लिस दोनों मेडियम वाले इसको देखते हैं तो इंग्लिस वाले काफी समझदार होते हिंदी में मैं लिख देता हूं इंग्लिस में मैं बोल में टोटल कॉश्ट दिया है मतलब लागत दिया है बाइस सो रूपए क्या यह दस मीटर गहरे बेलना कार बलतन का जो आंत्रिक वक्र प्रिष्ट है उसको पेंट कराने का खर्चा बाइस सो रूपए है तो आप इसे इंग्लिस में ऐसे भी लिख सकते हो कॉश्ट इक्वल 2200 और इसमें रूपए का चिन भी लगा दीजिए रेट भी दिया है रेट मतलब दर हिंदी में क्या बोलेंगे दर बोलेंगे इंग्लिस में रेट रेट है तो ट्वणटी रूपए पर मिटर स्कॉाइर ये क्या दिया है और और क्या दिया है जो बिजल है में इसाला वरतन उसका जो हॉइट है वो टेन आप क्या लिखेंगे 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 लेकिन फार्मूला यह होता है तो आप लिखेंगे सी एस थोड़ा सा यह कम चलता है मुझे लग रहा है कि अधिए जो सी एस एका पहले कि वाइडिफाल्ट सुत्र होता आप उसको लगाएंगे लेकिन उसके पहले जो हमें दिया है पहले उस बेस पर हम यहां से कुछ चीज़ें कर लेते हैं जैसे हमें यहां पर क्या नहीं दिए जाहिए आपको रेट दिया है कॉस्ट दिया है है जो बच्चे इंट्रोडक्शन पार्ट देखें हैं उनको एक फर्मूला और बताया गया वह क्या है क्या देखिए आपको दिख राओगा एक फर्मूला यह मैंने बताया था इंट्रोड़क्शन पार्ट में कॉस्ट इक्वल रेट इन्टू सी एस ए यह तब लगाते हैं जब हमें उपर दी गई इतनी जनकारी दी गई हो यहां से हम जो भी इसमें नहीं दिया है उसे फाइंड कर लेते हैं फिर आपको पूरा दिखेगा अभी बस थोड़ा फरुक ठीक है आई यह कॉश्ट हमें दिया है 2200 रेट भी दिया है और यह हमें फाइंड करना था और सर्फेस एरिया यानि इससे बात करें तो प्रिष्टिय छेदरफल यहां से आप इसको सिंप्लिफाई कर लेंगे इधर यह गुड़ा में है इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा एक जीरो से जीरो कट जाएगा दो से इसको कट दोगे आप 110 आएगा यानि 110 मतलब 110 अब C.S.A. जब इसका मैंने टीटेल में फर्मूला बताया था तब ही से आप जान रहे हो कि यह स्क्वाइर में होता है इसमें एरिया हमें इसमें लिखते हैं इसको आर में लिखते हैं तो यह हो जाएगा 110 मीटर स्कॉर यानि आपका जो C.S.A. था वो आ गया इसमें तीन पार्ट थे उसमें से फर्स्ट पार्ट हो गया पूछ रहा है इस पूरे जो आपका यह वर्तन था उसका रेडियस पूछ रहा है इन्हीं सबको लगा करके उसको फाइंड कर लेंगे इसको इतना लिख लीजिए फिर मैं उसको दिखाता हूं जल्दी करिए और इस स्क्रेंसाइड ले लिजिए इसमें निकालना है रेडियस का फर्मूला होता है आपको बता है कि जो बेलन होता है मिन सिलेंडर उसका सी एसे होता है टूब यारेच ना कव सर्फेस एरिया वह कर प्रिष्टिय छेतरफल तो आप यहां से लिख लेंगे चाहें तो सिकेंड पार्ट ऐसे यहां पर आप ल लिखता हूं हिंदी में ही कभी-कभी इंगली सी उजोता बस ठीक है इसको दिरिज्जा बोलते हैं तो आप क्या लिखोगे यहां पर हिंदी वाले लिख लें थोड़ा लिखना पड़ता इसलिए मैं नहीं लिखता हूं आप सुन रहें तो लिख सकते हैं वह कर प्रिष्ट लिखने के बाद क्या करेंगे 110 मीटर सकते हैं अब देखे इसमें क्या है इसमें हमें हर्मुला पता है ना 2 , 8 होता आई है भाई जो वरकर suburbs चेतरपल होता उसका सूतर ये होता है तो मैं ने इसकी जगहा पर सूतर रख लिया और बराबर यह हमें दिया ही था चूकि तो हमें इसको इसके बराबर कर देते हैं अब यहां पर सारे मान रख दीजिए आप जितना भी दिया गया है तो गुड़े पाई कमान बाइस बटा साथ और आर कमान नहीं रखना चूकि हमें आरी तो निकालना है और पता भी नहीं रखेंगे कहां से हाइड दिया था ये 110 है अभि अदेखिए की सिंपिलिफाई हो जाया त्लीट्व लीजेμέ रहे पार चीजें को यहां पर गुड़ा पिकर चक्ते करें तो पड़ा हो जायागाआ तो इधर साइड क्या है आर सीधा लिखेंगे अकेले उधर साइड सबसे पहले क्या है 110 है ना तो चाहे तो इसको थोड़ा सा आप साइड कर लीजिए या फिर मैं आपको ऐसे भी करके दिखा देता हूं कुछ बच्चे काफी कंफ्यूजन में हो जाते हैं इधर साइड जो 110 दिया इसको ऐसे लिख लीजिए इधर देखिए सब गुड़ा में है उदर जाएगा क्या हो जाएगा भाग में हो जाएगा तो सब पहले आप एक बार ऐसे कर लीजिए फिर अभी हम आपको इसको अब बता रहे हैं अब पूरा-पूरा मैंने उदर भेज दिया सिर्फ और सिर्फ आर को छोड़ करके आप देखिए यह चीज मैं आपको बताया था साइद इसके पहले भी जब ए बटा बी बटा सी बटा डी आप यहां पर पहले पहुँचे आपको समझ में आया होगा ना यह बात नहीं आई तो यहां पर देख लीजिए जैसे देखिए मैं इसको अगर आईसे कर दूँ और इसको बाईस बटा साथ यह इतना समझ लीजिए इसमें क्या होगा यह अल्रेड़ी भिन्न के रूप में है यह नहीं है इसके नीचे एक मान लीजिए इसको मैं आपको समझाने के लिए ऐसा लिख सकता हूँ आप इसको आईसे कर सकते हो आईसे और इस यह साथ ऊपर चला जाएगा ना समझ मैं यहां से आप क्या करेंगे इसको यह साथ को उपर भीज देंगे फिर यह आपका हल करना भी आसान हो जाएगा अब आर बराबर हो जाएगा यह 110 यह साथ ऊपर चला जाएगा फिर यह अकेले नीचे बचेंगे अपना जो भी है अब दो गुड़े 22 गुड़ा यह 10 अब एक जीरो से जीरो कट सकता है और बाकी तो कुछ कटेंगा नहीं तो मुझे लग रहा है कि यह आईए देखिए अब क्या करेंगे अब आज हो गरताना अगर कोई गरबड़ है इस्टर पंकज कुमार कमेंट दिख रहा बच्चा तुमारा रोहिद बिसकर्मा सबका कमेंट आ रहा है परेशान न रहें अब देखिए यहां से आप एक जीरो से एक जीरो कट दीजिए है ठीक है 11 का पान सबको आता है 11 कम 11 12 अब ऊपर कुछ हैसा नहीं जो सिंप्लिफाई हो सके नीचे से यहां पर दो और दो बच रहा है उपर साथ बच रहा है यह साथ बटा चार आ जाएगा फाइनल में इसे आप अगर मिस फ्रेक्शन में चेंज करेंगे तो एक बार दीव लेकिन हमें रेडियेफ निकालना है तो हम इसे दसमलों में लिखेंगे क्योंकि त्रिज्जा जो है वह हमें एक दम पूरा क्लियर लिखना है तो दा समलों में आप इसे जब चेंज करेंगे इधर साइड में आप कहीं भी कर लीजिए तो वन पॉइंट संथिं और यह किसमें आएगा एक कि सब मीटर स्काइर में ही निकल रहा था ना उम्हें इस्कौाइर में नहीं आएगा एक है 1.75 मिटर लिख लीजिये कोई डाउट है तो बताइए देखिए यहां पर जो भी दिया गया था हमें में दिया गया था यह जो हमने निकाला था अगर यह सेंटीमीटर में होता तो रेडियस यह भी आपका सेंटीमीटर में आता तो जो रासियां में दी गई है पहले जहां से हम इस्टार्ट किये हैं अगर आप उपर से देखेंग तो यहां पर कुछ ऐसा हो नहीं रहा है तो इसको लिखे जल्दी अगला नेक्स तीसरा पार्ट यह थार्ड पार्ट देख लिजिए थार्ड में क्या कह रहा है कपिसिटी आफ वीजल ऐसे कुछ बोलते हैं यहां पर अंग्रेजी जैसे दी गई मैं वैसे बोल रहा हूं मतलब उसकी धारता निकालनी है तो थार्ड वाला पार्ट में क्या है बेलन का आयतन आप लिख लिज आप इसमें जो भी मान दिया गया है सब रख दीजिए आपका अंसर आ जाएगा आर कमान अभी-अभी मिला है इसका बाइस बटा साथ 1.75 स्कॉयर है तो दो बार और यह 10 कि हल कर लिजिए देखिए इसको आप साथ से काट सकते हैं इस साथ से काटेंगे साथ एक कम साथ यह आपका 7 से कट जाएगा साथ दूना चव्दा लेकिन पहले एक बार में तो जाएगा नहीं प्रक्रोंकि 1.75 है तो आप जीरू जाएगा लगबंग दूना 41735 तो यह इतना लगबंग क्योंकि 25 सत्य आप देखोगे तो कितना होता है 175 होता है ना अब नीचे से सब कट गया उपर कुछ बचा है जो भी बचा नीचे कुछ नहीं बचा है आप इन सब का मल्टीपल कर लेंगे और मल्टीपल करना आपको आसानी से आता है आप नाइंथ में पहुंच चुके हैं यह सब का गुड़ा कर लीजिए देखिए यहां पर दो अंक पर दस हमलो है दो यहां पर है तो चार अंक पर दस हमलो है फाइनल में आप कर लेंगे 96 लगबाग आएगा कर लीजिए गा ठीक है है 56.25 हम क्या रहें आपर आयतन निकाल रहें हमेशा किसमें आता है गं में आता है चार वह Great हो सेंटिमेटर हो जो भी रासी दी गई हो क्योंकि हमें सब मेटर में दिया गया था इसलिए मेटर क्यूब आएगा यह इस पेसली एक पहचान होती यह गड़बड कर दोगे तो सब गड़बड हो जाएगा अब यह आपका आगया अंसर इस तरह से आपको कुश्चन नंबर 5 कंप्लेट हुआ इसमें किसी को कोई डाउट है तो बताएं नहीं जल्दी लिखिए अगले कुश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं जल्दी नोट कर लिजिए अगर कुछ भी डाउट है तो बताएं निसांकोच बोलिए बिलकुल अगला नेक्स कुश्चन देखिए 7 नंबर हिंदी में आपको स्क्रिन पर दिख रहा है इंग्लिस में मैं पढ़के सुना रहा हूं ध्यान से सुनिए 2. a мышsh kρα • leed pencil consists of cylinder of wood 사진 with solid cylinder of graphite field in the interior the diameter of Pencil 7 mm and diameter of graphite is 1 mm if the length of the pencil is 14 cm find the volume of the wood can be एक बार फिर से सुन लीजिए वैसे वीडियो को बैक करके चलिए कोजिशन पर चलते हैं हिंदी में कहता है साथियों कि चीज़े की एक पैंसिल है यानि लीड पैंसिल है लकड़ी के एक बेलन के अभेंतर में ग्रिफाइट से बने ठोस बेलन को डाल कर बनाई गई यह पैंसिल आप लोगों ने देखा होगा जैसे यहां पर हमएरे पास एक पैंसिल होगी सायद के देखिए पैंसिल जो बनती ऊपर लकड़ी रहती है इसमें आपके पास भी फैंसिल होगी देख ले ना जब आप छिलते हो तो बीच में क्या निकलता काला कर नोग जिसे बोल रहा है आगे एक बार फिर से कुश्चन समझी है तो समझ में आएगा कि लकड़ी के एक बेलन के अभ्यंतर में ग्रेफाइट से बने भोस बेलन को डाल कर बनाई गई पैंसिल है पैंसिल का जो ब्यास है वह 7 mm है और ग्रेफाइट का ब्यास 1 mm है यानि पहले हम फिगर बनाए ये पैंसिल की total मोटाई 7 mm है लेकिन नोक हो फ़िर पदला रहेगा ना कि वानली चिए फिर आपको अच्छे से रहे होगा आएए बनाते है चलिए कि मैंने पैंसिल बना लिया मानिए कि यह क्या है पैंसिल है जिसकी मोटाई 7 mm है ठीक है औक्लूचर ये ने शksam आई इसकी मोटाई कितना है 7 mm है अब इसमें पैंसिल के अंदर 9 कैफे डाली गई बीच में इसकी मोटाई कितना है I don't wait साइनं पारणं मम्म होगा सब्सक्राइब ल है सब्सक्क्राइब है जो स्मन्मिक है तो 10 rim है को इसको हमें काम करते हैं इसमें अभी रुकिए हम कुछ नहीं करेंगे इसमें एक चीज दिया है वो का दिया है हमें जो इसकी हाइट दी है वो सेंटीमेटर में दी है या तो हम सेंटीमेटर को में चेंज करें या तो में को सेंटीमेटर में तो हमें काम करना है हमें में को से सब्सक्राइब यहां से जादा यहां बताने के टाइम तो है नहीं आप यह समझ लो कि जो वन सेंटीमेटर होता है वो दस मिलीमेटर के बराबर होता है तो इसी एक अगर आप देखोगे इसको आप चेंज कर सकते हो क्या यह 0.7 सेंटीमीटर हो जाएगा यहां से अगर आप कैपिटल आर निकालोगे मेरे भाई तो कैपिटल आर आपका 0.7 बटा यह आपका क्या हो जाएगा तो इसी तरह से यह तो बात हो रहे थी सिर्फ पैंसल की अब हम बात करें अगर जो LED है पर LED नहीं लीड जो है बीच में नोक जो पड़ी है नोक की लिए हम इसमाल डी लेते हैं जो भी दिया हमें यह 1 mm है और इसको भी आप अगर चेंज करोगे सेंटिमीटर में तो 0.1 सेंटिमीटर होगा इसका अगर हम इसमाल आर निकालेंगे तो 0.1 अपां 2 सेंटिमीटर होगा यह सब दिया गया है पैंसिल की लंबाई यानि इसे यल या कैप्टल याच दोनों से लिख सकते हैं तो इसको भी लिख लो भाईया याल और याच यह कितना दिया है वोट्टीन कि लिख दीजिए फोटीन सेंटिमीटर ओके अब हमें करना क्या था कैरा बैलूमाब फुड जो लकड़ी है उसका आयतन कैसे निकालेंगे ऐसे समझ लिजिए जैसे यह पैन है इसमें स्याही भरी जा सकती है तो इसमें कितनी स्याही भर सकते हम यह निकालना है जैसे माल ल को निकालना है कि इसके अंदर में कितना इसपेस है उसको कैसे निकालने के लिए पहले हम लिखिये। लिखिये लिखिये आगे लिखिये। बैलूमाफूर को मेंस इतनी मौटी वह नोग है उसकी मोटाई घटा देंगे ड έχ चीज नंदर पार्मॉला लगां दाँ है। देखिए लकडी का जो आयतन आएगा वो पैंसिल का आयतन से गरेफाइट का घटा दिया जाएगा आप ऐसे समझ लीजिए जैसे कोई एक पाइप है एक पाइप के अंदर हम इतना पानी भर सकते हैं इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे आपके घर में नल लगा होगा नल देखें हो ना पानी जिसमें बरते हैं कभी अगर नल भिगड़ गया खोला गया उसको देखना जब जो हंडिल हम लोग ऐसे से चलाते हैं ऐसे पंप उसके बिच में एक राड पड़ा होता है तो नीचे जो पाइप होती जिसमें पानी उपर आता है वो देखना राड निकालोगे फिर फाइब के यतन से राड का घटा दोगे तो बीच की जो जगा है वह बचेगी राड के बगल में कितनी जगा से थी उसी में पानी भर रहा था तो वैसे इसको निकालना है कुकि यह सभी बेलन क्या कारके है इसलिए इन में जो सुत्र लगेगा वो बेलन वाला ही लगेगा तो पैंसिल के लिए हम काइप्टल आर यूज करेंगे हर जगा और यच तो मुझे लगता हर जगा एक ही समान है इसमें तो कोई अंतर है नहीं माइनस यह पाई आर स्कॉयर एच इतना आप लोग कर लेंगे ठीक है इसमें कोई डाउट नहीं किसी को चलिए अब इसमें हम एक काम करेंगे पाई और एच कॉमन ले लेंगे ठीक है भाईया पाई और एच कॉमन ले लो तो आर का स्कॉयर माइनस यह इसमाल आर का स्कॉयर सब्सक्राइब बनेगा ठीक है रख दीजिए सभी फटा-फट आपका पाई कमान बाइस बटा साथ यह कमान 14 तुकि दिया गया था मेरे भाई दिया गया था यह कितना सबको आता है मैं उपर साइड से हल करूंगा इतना लिखिए उसके बाद आगे बढ़ें इसको साइड में हल कर लेते हैं आओ इधर साइड में जगा है तो काहे को आज लग ले चलें यहां देखो भाई समझो यहां पर थोड़ा सा सभी बच्चे समझो प्यार से देखो बाबु यह आपका कट जाएगा साथ दूना चाउदा बाइस का दो में गुड़ा करोगे चावालिस आएगा यहां पर आपको जगा दिख रही थी यह 44 ह जाएगा इतना होगे 44 अब यह देखो इसकॉयर ऑगा नीचे 2 है 2 इसमें भी चार हो जाएगा यानि नीचे का हर क्या है बराबर है 0.7 का स्कॉयर करोगे तो भेया 0.7 का स्कॉयर जो है आपको पता है कि 7 का स्कॉयर 49 होता है क्योंकि 0.7 इफ लिए 0.49 आएगा और यह क्या आएगा 0.01 इसमें से जब घटा आओगे तो कितना आएगा आप घटा आगे देख लो एक मिनिट हैं पर समझ लो पहले यह आपका 0.1 दिया इसका इसक्वायर का मतलब यही हुआ ठीक है गुड़ा करेंगे दो अंक पर दस हमलों लगेगा मेरे भाई तो 0.01 आएगा इसको आप जब इसमें से घटा आओगे न तो यह 48 हो जाएगा यानि फाइनल में आपको अगर यारा आठे अठासी असी लाठ त्यारा चोग चोवालिस चोवालिस चापचास दो बावन यह हो जाएगा आपका 528 ऐसे दिखेगा तो अंक पर दसम्रू लगेगा तो 5.28 हम निकाल रहे हैं चूकि आयतन और हमें यह सब दिया था सेंटिमीटर में क्यों सेंटिमीटर क्यो इसको लिखिए फटा-फट किना लिखने जल्दी करें तका कमेंट आомина परेसान ना रहो मिश्टर रोहीत जी आपका कमेंट आहरहा है आप कमेंट आ रहा है रभी यह सब का कमेंट आ रहा चलिए अ कि एक बचाए इसमें पैलू में उसको भी लिखिया फटते लिखिए लिखिए ग्रेफाइट का अयतन बरावर ग्रेफाइट का अयतन बरावर देखो भाई यह भी फार्मूला वही हुज होगा इसमें भी अग्रेफाइट में चूकि आपको जो वो दिया था रेडियस बहुत छोड़ा दिया था 0.1 mm आया था तो आप सारा मान रख दोगे 22 बटा 7 इंटू 0.1 अपान टू ऐसा ही कुछ आया था नहीं है कि सुरू से देख रहे हो तो सब पता होगा हाइट चौदा दिया गया था अलकल लीजिए इसको आप यह साथ से आपका कट जाएगा तो साथ दूना चौदा दो से यह कट जाएगा दो से काटो के ग्यारा आएगा सब क गुड़ा कर लोगे मेरे भाई दो अंक पर यहां से दसामलो लग जाएगा आपका 0.11 यह सेंटिमेटर क्यों आएगा इस तरह से यह कुछ भी कंपलेट हुआ साथ वा नंबर इक्सरसाइज 13.6 आप पढ़ रहे हैं इसमें सिर्फ एक क्वेश्चन और है इसको मैं आपको अगली क्लस में करवा दूंगा कोई परकार का डाउट है तो बताएं इस तरह से आपका 13.6 पूरा कंपलेट खतम हुआ किसी को कुछ भी डाउट है बताईए कमेंट सबका आ रहा बिल्कुल परिसान नहीं मैं कमेंट नहीं पढ़ रहा हूं क्योंकि इस समय आपको कमेंट पढ़ूंगा जो बहुत डिश्टरब होता है तैंक्यू